Hello guys, welcome to Aadharshila academy. Aadharshila academy में आप सबका स्वागत है। जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे cbse के क्लास सेवन्थ के Maths का चैप्टर 1 Integers, जिसमें हम डिस्कस करेंगे multiplication by zero. तो चलिए देखते हैं multiplication by zero में क्या होता है। For any integer a we can say that, अगर हमारे पास एक ऐसा integer है जो ए है तो हम ये बोल सकते हैं कि जब हम ए का इंटू ज़ीरो में करेंगे तो वो इक्वल होगा ज़ीरो इंटू ए के और वो इक्वल होगा ज़ीरो के। तो ये कैसे होगा, चलिए ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक integer है माइनस थ्री, उसका इंटू हम ज़ीरो में करेंगे तो हमें मिलेगा ज़ीरो। माइनस थ्री एक negative integer है, उसका इंटू हुआ ज़ीरो में तो हमें क्या मिलेगा, आंसर में ज़ीरो ही मिलेगा। चलिए एक और एक एग्जांपल देखते हैं। उसी तरह अगर हम ज़ीरो का इंटू माइनस फोर में करेंगे, ये भी एक negative integer है, तो हमें मिलेगा ज़ीरो। चलिए एक और एक एग्जांपल देखते हैं जिसमें माइनस फाइव ये एक negative integer है, उसका इंटू ज़ीरो में होगा तो हमें मिलेगा ज़ीरो। इसी तरह ये तो हुए negative integer. अगर हमें positive integer दिए होते हैं, यहाँ पर थ्री दिया होता और उसका इंटू ज़ीरो में करना होता तब भी हमें क्या मिलता, ज़ीरो ही मिलता। इसलिए कोई भी integer हो, चाहे positive हो चाहे negative हो, उसका इंटू जब हम ज़ीरो में करेंगे तो हमें आंसर ज़ीरो ही मिलेगा। तो हमें इससे क्या कंक्लूजन मिला है, हमें इससे ये कंक्लूजन मिला है कि जब हम किसी negative integer का इंटू करेंगे ज़ीरो में तो हमें आंसर क्या मिलेगा, ज़ीरो ही मिलेगा। तो ये सेशन काफ़ी इजी और बहुत इंटरेस्टिंग था। अगर आपको कोई डाउट हो इस सेशन में तो कमेंट करके बताइए, मैं आपके लिए एक नया वीडियो और बना दूंगा और दो तीन एग्जाम्पल के साथ आपको समझा दूंगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में और डिस्कस करेंगे इसके आगे का टॉपिक।